नमस्कार दोस्तों मैं राजियन सिंग क्यूरा उत्राखंड ओपन इनिश्टी के पत्रकाड़ता यहों मीडिया जन्संपर के विभाग मैं कारेरत हूं आज मैं सोशल मीडिया के बारे मैं बताना चाहता हूं सोशल मीडिया क्या है कैसे काम करता है हम सभी अपने ज्यादतर कारियों को सोशल मीडिया के माद्यम से ही करते हैं यदि पूछा जाए कि सोशल मीडिया क्या होता है तो इसका जवाब अधिकतर लोगों को तो बहुत ही अच्छी तरह के से पता होगा क्योंकि आज सभी लोग स ऐसा प्लेटफार्म है जिसकी मदद से हम अपने सभी कारियों को एक जगे से दूसरे जगे तक बड़े ही आसानी से पहुंचा देते हैं। हम इसे सोशल मीडिया नेटवर्क के नाम से भी जानते हैं। सोशल मीडिया का उप्योग हम आज के समय में बहुत ही भली भाती करते हैं। मैं जिन सोशल मीडिया के बारे में आपको बता रहा हूं। वह और कुछ नहीं बलकि हमारा Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp और ऐसे ही कई और प्रेटफार में हैं। आपको साधरन भासा में बताएं तो यह एक दूसरे ब्यक्ति को जोड़ने वाला नेटवर्क है। सोशल कम्मिकेशन के द्वारा लोग एक दूसरे के साथ आपस में जोड़ते हैं। लोग नेटवर्क के माधियम से आउनलाइन तरीके से काम करते हैं। यह बहुत प्रिशिद्ध और प्रचलित प्लेटफार्म है। सन 1997 में दूनिया का सबसे पहला सोशल मीडिया प्लेटफार्म लाँच हुआ था। इसका नाम सिक्स डिगरी था, यह प्लेटफार्म को एंड्यू विन रिच ने शुरू किया था। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफार्म है जहां पर देश विदेश में घटिद हो रही, घटनाओ का विस्तित रूप से जानकारी प्राप्ति की जा सकती है। और इसके साथ-साथ किसी भी व्यक्ति को ढूढने के लिए भी सोसल मीडिया का उप्योग किया जाता है। सोशल मीडिया का उप्योग करके कोई भी व्यक्ति कहीं पर भी बैठ कर किसी भी समय किसी से भी बातें कर सकता है इतना ही नहीं सोशल मीडिया की मदद से सुरुक्षिया बल अपर्यादियों का पता करती है और जल्द जल्द अवर्यादियों को पकड़ भी लिया जाता है सोशल मीडिया के उप्योग से यदि हम चाहें तो किसी भी व्यक्ति की पैचान कर सकते हैं वो वेक्ति कहा रहता है, उसका नाम क्या है, इस विशे में भी जानकारी हमें मिल सकती है, हम प्राप्त करते हैं। यदि हम बात करें सोशल मीडिया के साबदाइक अर्थ की, तो सोशल मीडिया का साबदाइक अर्थ होता है सामाजिक मीडिया, अर्था देश विदेश में घट रही घटनाओं की जानकारी और लोगों के विशे में विश्तित जानकारी होना सामाजिक मीडिया जिसे सोशल मीडिया हम कहते हैं एक ऐसी मीडिया है जिसके तहद यदि हमें किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए तो हम सर्च करके कुछ जानकारी का पता लगा सकते हैं आज कल के दोर में ये बहुत प्रिचलीद है और यही सोशिल मीडिया का अर्थ होता है सोशिल मीडिया बरतमान में बहुत ही ज्यादा चर्चित है क्योंकि कोई ब्यक्ति सवाल का जबाब पाने के लिए सोशिल मीडिया पर एक बार जरूर सर्च करता है उसमें एक बार जरू सोशल मेडिया पर इसकी जानकारी होती है तो वो उसे जरूर प्रोवाइट की जाती है जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं बरतमान समय में सोशल मेडिया को सबसे ज़्यादा चर्चित प्लेटफार्म माना जाता है सोशल मेडिया के मदद से कोई भी ब्यक्ति किसी भी इस्तान पर बैट कर अपने सगे समंधियों या फिर किसी भी रेंडम ब्यक्ति के साथ आसानी से जुड़ सकता है और उनसे बातें कर सकता है सामानी तोर पर ज्यादा तर लोग सोशल मेडिया पर अपना एकाउंड बनाते समय पूछे गये सभी प्रकार के एक्सेस को अलाव कर देते हैं जिसके कारण से यह मुख्य रूप से दो भागों में बाटी गई है इसमें नमबर एक भाग है इंटर्नल सोशल मीडिया और नमबर दो है एक्स्टर्नल सोशल मीडिया जैसा कि इसके नाम सही सफ़ष्ट है ऐसा सोशल मीडिया एकाउंट है इंटर्नल सोशल मीडिया की हम बात कर रहे हैं इसमें यदि आप जुड़ना चाहते हों तो आपको एक फार्म फिल करना होता है इसके पच्चात आपको एकसेस दिया जाएगा और पूरी छानविन के बाद ही आप इसके तहट जुड़ पाएंगे इस सोशिल मीडिया के बारे में हम सभी एक बहुती आसान से उदाहन के साथ समझ सकते हैं कि एजुकेशनल ग्रूप, फोटोग्राफिक ग्रूप, हैकिंग ग्रूप या फिर कोई भी सिक्रेट फार्म ग्रूप है जैसा कि हम सभी जानते हैं, यह सभी ग्रूप बहुती छोटे और बहुती प्राइविट कमिनिटी के होते हैं अर्थात इस सोशियल मीडिया के माध्यम से बहुती कम लोग एक साथ जोड़ पाएंगे और इनकी जो प्राइविशी होती है, वो बहुती ज़्यादा हार्ड होती है ताकि इसे कोई भी ब्यक्ति बहुत आसानी से पता ना कर पाए यह ऐसे सोशियल मेडिया ग्रूप होते हैं जिनके तहद यदि आप जूड़ना चाहें तो सोयम से कभी भी नहीं जूड़ पाएंगे और यदि आप इस ग्रूप से जूड़ना चाहते हैं तो आपको विशेश इन वेटिशन की आवसकता पड़ती है अर्थात इस ग्रूप में केवल वही जूड़ सकते हैं जिनने उस ग्रूप के किसी एड्मिन मेंबर के द्वारा इन्वेटिशन दिया गया हो या फिर जब उस ग्रूप का एड्मिन उसे खुद से एड़ करे इंटरनेट शोचल मीडिया का प्राइबेट पासवर्ट इतना हार्ड होता है कि कोई भी व्यक्ति इसे आसानी से नहीं खोल सकता है इसे ओपन करने के लिए उस व्यक्ति के पास काफी तेज दिमाग होना चाहिए इस सोचल मीडिया को केवल उस ग्रूप के मेंबर ही खोल सकते हैं एक्स्टरनल सोचल मीडिया जैसा कि इसके नाम से इस पर होता है कि यह ग्रूप बाहारी कम्मिनिकेशन सोशल मीडिया है अर्था इस communication का उप्योग कोई भी ब्यक्ती बड़ी आसानी से प्राप्त कर सकता है क्योंकि यह एक खुला संचान माध्यम होता है सोशल मीडिया का प्राइबसी थोड़ी सी वीक होती है यह सोशल मीडिया मुख्य रूप से खुला और पब्लिक कम्यूटी के लिए ही होता है सोशल मीडिया के उप्योग से ज़्यादा से ज़्यादा मातरा में लोग जुड़ सकते हैं और यह इनी लोगों के मद्य एक कम्यूटी इस्तापित करता है जो कि बहुत कारगार होता है यदि किसी ब्यक्ति की खोज या तलास करनी हो तो एक्स्टरनल सोशल मीडिया उसकी काफी मदद कर सकता है एक्स्टरनल सोशल मीडिया के तहद यह जोड़ना चाहता हो तो उसे किसी भी परकार के विशेश इन्विटेशन की आप सकता नहीं होगी ऐसे सोशल मीडिया नेटवर्क में किसी भी व्यक्ति को जोड़ने के लिए किसी भी प्रकार का इन्विटेशन या आग्या लेनी नहीं होती है सोशल मीडिया नेटवर्क में यदि आप जोड़ना चाहते हूं तो आपको किसी भी प्रकार की परसानी नहीं होगी आप इस communication माध्यम में बड़े ही आसानी से जूड़ सकते हैं इस social media को इसलिए खुला रखा जाता है क्योंकि कोई भी ब्यक्ति इसमें आसानी से जूड़ जाए और इस social media का traffic काफी बढ़ जाए हमें अपने कारियों को करने के लिए ज्यादा traffic वाले social media का उप्योग करना चाहिए क्योंकि इसमें काफी सारे like और view जाते हैं जिसके कारण आपके product की implement हो जाती है आखे बात करें हम तो social media का उप्योग कई स्थानों पर होता है इसमें से निमने इस्तान पर सरवादिक प्रियोग होता है जैसे ब्यापार के रूप में, मेडिगल के रूप में और सर्च यानि के खोजबिन करने के लिए इसका सबसे ज़्यादा प्रियोग किया जाता है जैसा कि हम सभी जानते हैं, जो प्लेटफार्म पर ज्यादा ट्रैफिक होता है उसी प्लेटफार्म पर बिजनेस करने का मॉडल बहुत ही अच्छे तरीके से त्यार होता है हमें सोशल मीडिया का सही उप्योग करना चाहिए सोशल मीडिया का सबसे अच्छा उप्योग छोटे बिजनेस के लिए बहुत ही अच्छा होता है सोशल मीडिया का उप्योग कोई भी ब्यक्ति अपने प्रोडक्शन को बड़ी ही आसानी से बेज सकता है और वह ब्यक्तिक काफी मुनाफ़ा प्राप्त कर सकता है सभी छोटे ब्यापारी अपने बिजनिस को बढ़ावा देने के लिए सोशल मेडिया का उप्योग करते हैं सोशल मेडिया का उप्योग करके कोई भी ब्यापारी अपने प्रोड़क्ट को बड़ी से बड़ी चीजों को आसानी से बेश सकता है यह जनता के बीच ले आ सकता है सोशल मीडिया न केवल भारत में बलकि संपूर्ण बिश्वों में संचालित होता है यह सोशल मीडिया का उप्योग करके अपनी दूसरी और तीसरा जो हम बात कर रहे हैं सोशल मीडिया का उप्योग करके हम अपनी और दूसरों की हेल्थ आदी का भी ख्याल रख सकते हैं कि सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर अपने हेल्थ से समंधित बहुत से दवा इत्यादी आचुके हैं साथ साथ हम दवाओं को भी सोशल मीडिया के माध्यम से मंगा सकते हैं और वक दवा बिल्कुल कारगर होती है सबी लोग इसका प्रियोग करते हैं बहुत से हेल्थ प्रोफेशनल लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने सोशल मीडिया का उप्योग अपने ही स्ट्रिटेशनल नौलेज इत्याजी के लिए किया है वे अपने नौलेज को एक दूसरे के साथ सेयर करते हैं सोशल मीडिया एक ऐसा अप्लिकेशन होता है जिसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति किसी भी चीज़ को बड़ी ही आसानी से शीख सकता है और उसका उप्योग कर सकता है इतना ही नहीं सोशल मीडिया पर अनेकों प्रकार की दवाएं उबलब्द हैं इसके लिए अन्योग प्रकार के अपलिकशन भी जारी कर दिये जाते हैं, दिये गए हैं और समाजिक मीडिया जो सोशल मीडिया है, इसका उपयोग किल कहें तो किवल एक दूसरे के साथ समंद बिजनिस के रूप में ही नहीं किया जाता है इसके अलावा भी इसका उप्योग बहुत सारी चीजों के लिए सर्च के लिए छान बिन के लिए किया जाता है छान बिन से हमारा आर्थ है कि सोशल मीडिया के जारा प्रदान कराए जाने वाली सर्विस का उप्योग करके कि हम उनसे जुड़े सभी इन्विस्टिगेशन बड़ी है आसानी से करते हैं या हो जाते हैं हमारे इन्विस्टिगेशन क्योंकि सोशल मीडिया पर उस ब्यक्तिके सभी प्रकार के इन्फोर्मेशन इत्यादी मिल जाती है हमें सर्च करके जिससे उन्हें क्रिमिनल्स की पैचान करने में वक्त बरबाद नहीं होता या जिसकी खोश कर रहे हैं उसकी पैचान करने में वक्त बरबाद नहीं होता वो हम आसानी से जान देते हैं सोशिल मीडिया के कुछ महत्वपूर्ण विशेष्टाएं हैं जैसे कि सोशिल मीडिया बैप सर्विस होता है जो कि लोगों को अलाव करते ही एक पब्लिक और सेमी पब्लिक प्रोफाइल बनाने के लिए एक लिमिटेट सिस्टम परदान करता है दूसरा सोशिल मीडिया लोगों को ऐसी फैसलेटी परदान करता है कि किस परकार से हम अपने कमेंड को दूसरों के साथ सेयर कर सकते हैं तीसरा यह कम्मिकेशन एक दूसरे के साथ बहुत ही महत्तुपूर वेरिफिकेशन करता है साथ ही यह नेचर और साइट को भी वेरिफाई करता है सोशिल मीडिया का उप्योग लोग अकसर एक दूसरे को अलावट करने के बाद ही करते हैं यह दि कोई ब्यक्ति दूसरे ब्यक्ति को कनफर्म नहीं करता है तो वह उस ब्यक्ति से संबंद में नहीं जोड़ पाता है सोशिल मीडिया एक ऐसा फिलेट फार में हैं जहांपर लोग अपने प्रतिदिन के हिसाब किताब से घटित होने वाली घटनाओं को शेयर करते हैं परन्तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिन हुने सोशिल मीडिया का नाम तो सुना होगा परन्तो सोशिल मीडिया क्या होता है इसके विशे मैं नहीं जानते होंगे पता दें कि social media network platform के जैसा ही होता है जिस प्रकार network platform एक दूसरे को जोडने का कारिक करते हैं ठीक उसी प्रकार social media भी एक दूसरे को साथ जोडना जोडता है परन्तो social media में इतना ही फर्क होता है कि इससे कोई एक या दो ब्यक्ति नहीं अपितु अनेकों ब्यक्ति बड़ी संख्या में लोग एक साथ जुड़ सकते हैं जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि बरतमान समय में किया जाने वाला काम पूरी तरह से अब आउनलाइन हो चुका है सारे काम काज आउनलाइन उचलने हैं आजकल और इसलिए लोग आपस में बाचित करने के लिए एक दूसरे से संपर बनाने के लिए और एक दूसरे के साथ अपने पसंदिदा चीजें शेयर करने के लिए सोशल मीडिया का उप्योग करते हैं ऐसा अनिक बार होता है कि आपका कोई परिवार वाला या फिर आपका कोई मित्र यहां से दूर किसी विदेश में रहता हो या उससे आपकी मित्रता बनाए रखने के लिए सोशल मीडिया का उप्योग करते हैं और उसके साथ आप विचार विमर्स को सेयर करते हैं और इतना ही नहीं सोशल मीडिया का उप्योग करके आप जिसकी खोज करना चाहा रहे हैं उसकी भी खोज कर लेते हैं सोशल मीडिया का एक अन्य नाम सोशल मीडिया सर्विस होता है इसका अर्थ होता है कि इंटरनेट का उप्योग करके किसी दूर बैठे बैक्ते के साथ जोड़ना और एक दूसरे के साथ जोड़कर उनसे वीडियो कांफेंसिंग या चैटिंग के माध्यम से बाते करना है सोचल मीडिया के माध्यम से हमें देश विदेश में घटरी घटनाओं का संपूर्ण विवरान प्राप्तों हो जाता है इसके साथ हम दूर बेठे लोगों से बातचीत बहुत आसानी से एक दूसरे को देखकर कर सकते हैं सोचल मीडिया एक बहुत ही अच्छा प्लेट फार्म है जहां पर लोग वराइटी आप रिलेशन्शिप को मेंटेंट बनाए रखते हैं ऐसे में इसके उप्यूप से हमें बहुत से लाब होते हैं जैसे यदि हमारे विश्चिदार या फिर कोई मित्र किसी अन्य इस्तान पर रहते हैं तो तब भी हम उनके साथ सोचल मीडिया की मदद से संपर्क आसानी से बना सकते हैं और उनके साथ कम खर्च में ही बातचीत कर सकते हैं अपना संदेश पहुंचा सकते हैं फिर आता है सोचल मीडिया का उप्योग बहुत सी चीजों के लिए चानकारी प्राप्त करने के लिए कि आ जाता है यह मैंने भी बताया था और फिर है सोचल मीडिया की मदद से हम किसी भी ब्यक्ति को डिवाइस फाइल किसी भी आसानी से पहेज सकते हैं डिवाइस फाइल का अर्थो होता है फूटोग्राफ्स डक्युमेंट आधी आधी जो होती है हम अपने घर पेटे ही स्कूल के एक्तिवीटी को भी बढ़ी आसानी से देख सकते हैं किसी सक्तान के अक्टिवीटी देख सकते हैं और वहा के मेंबरों से हम संपर कर सकते हैं यहां तक कि यही नहीं है कि हम दूसरे देश राज जी साहर इसती लोगों के साथ भी इंट्रेक्शन कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर हमें अपने नोए दोस्त बनाने हैं यह नए संपर के इस्तापित करने हैं तो हम सोशल मीडिया के माध्यम सबी यह कारी आसानी से कर सकते हैं। सोशल मीडिया के उपयोग से कॉलोब्रेटिव लर्निंग करने में बहुत मदद मिलती है। सोशल मीडिया का यह सामाजिंग मीडिया का उपयोग करके हम कॉमर्शियल नेटवर्क को मदद कर सकते हैं। जिसके माध्यम से अपने प्रड़क्ट हम लोगों आसानी से पहुंचा सकते हैं। हम सभी जानते हैं कि जिन भी चीजों का जितना भी लाब होता है हमें। और उससे कुछ नुक्सान भी होते हैं। ठीक इसी परकार सुष्यल मीडिया से भी नुक्सान होते हैं। इसका प्रड़क्ट करने के लिए क्योंकि इसका प्रवाइएसि बहुत कमजोर होता है और जिससे हमें रहा नहीं हो सकती है। सोशल मीडिया का उप्योग करने से लोग अपने परिवार, दोस्त, काम, आधी को अपना समय नहीं दे पाते हैं। क्योंकि ज्यादा तर हम समय इसी में गुजारते हैं। आजकल तो ये लोगों की दिंचरिया में सामिल हो गया है। फिर सोशल मीडिया के माधन से हमारे जो रिष्टे पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। हम उनको समय नहीं दे पाते हैं। सोशल मीडिया का उप्योग करने से एक अकाउंट बनाने के कारण नुक्सान होने की पॉब्लिशिटी ज्यादा बढ़ जाती है कि लोगों को काफी नुक्सान हो सकता है। बरतमान में सोशल मीडिया के प्रति दिन बढ़ते हुए उप्योग को देख करके ऐसा अनुमान लगा सकते हैं कि सोशल मीडिया का बहुश बहतर होने वाला है। इन सब नुक्सान या कमियों के बावजूद दी। सोशल मीडिया अपने आने वाले सामय में काफी उचाईयों को छोने वाला है। आज के समय में किसी भी ब्यक्ति का ज्यादतर कारी सोशल मीडियम के सोशल मीडिया या समाजिंग मीडिया के द्वारा ही हो रहा है क्योंकि सोशल मीडिया का उप्योग करके अपने विजनिस को बढ़ा रहे हैं सोशल मीडिया का उप्योग करके हम अपनी गतिपिदियों को ब झाल झाल